हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की। और सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर अपडेट लाते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। हदा जो ईडन हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई उसके बाद पहली बार जो है इस हफ्ते की अगर बात करें वीकली चार्ट के ऊपर ये 21 वीक के जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर क्लोजिंग देने में ये कामयाब रहा है। तो आने वाला मतलब कि हफ्ता जो है इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रह सकता है। साथ ही साथ हम आगे बढ़े उससे पहले आप देख सकते हैं हमारे आप दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखिए। डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं। ये परसों का शॉर्ट वीडियो है फिनोलेक्स केबल्स, और इसके अंदर जो है आज अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली। सभी टारगेट ऑलमोस्ट जो है अचीव हो चुके हैं, साढ़े छः परसेंट के आसपास की तेज़ी थी। तो ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। कुछ शेयर के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या ना ले, लेकिन आप वो सब वीडियो जो है देख सकते हैं, आपको उसके अंदर कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो सब्सक्राइब किए बगैर ना हो जाए, अभी के अभी सब्सक्राइब जरूर कर ले। अब आज के कारोबार की बात कर लेते हैं Adani energy solutions की। तो यहाँ पर डिलीवरी का अगर देखें साढ़े चार लाख के आसपास की डिलीवरी उठी, ठीक ठाक वॉल्यूम था, ठीक ठाक डिलीवरी उठी, ना ज़्यादा ना कम, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। लेते हैं तो यहाँ पर ये पंद्रह मिनट का चार्ट जब हम देखें तो कल के दिन हुआ क्या कि एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग आया, उसके बाद एक हल्की सी इसके बाउंस बैक देने की कोशिश की, और कल जो हुआ था वही चीज़ जो है आज दिखाई दी। नौ सौ रुपये के करीब करीब ये जाने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन वहाँ पर अभी भी जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। कल अगर देखेंगे तो ये जो आखिर में ये पंद्रह पंद्रह मिनट की जो कैंडल बन रही थी आठ सौ अस्सी रुपये के आसपास, वहाँ पर ये जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, उसके बाद नीचे आ रहा था यहाँ पर। आज भी वही हुआ, सवेरे ही जो है इसने आठ सौ अस्सी के ऊपर निकलने की कोशिश की और हल्का सा गिरावट आई, फिर उसके ऊपर जो है चढ़ने की कोशिश की वापस से, फिर से अगर देखें तो आठ सौ नब्बे के आसपास गया, वापस से थोड़ा सा इसके अंदर जो है प्रॉफिट बुकिंग आया और उसके बाद आठ सौ सत्तर के आसपास रहा, और आखिर में जो है एक थोड़ी सी हल्की सी गिरावट आने के बाद जो है एक ऐसा लग रहा था कि जो इंट्राडे पैलेस जो हो, हो सकते हैं कि यहाँ पर जिन्होंने बाइंग की होगी वो उन्होंने यहाँ पर सेल कर दिया होगा। तो ये आखिर में थोड़ी सी गिरावट ज़्यादा आई। इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मार्केट अगर देखें तो लाइफ टाइम हाई के ऊपर है। अभी निफ्टी की बात करें बीस हज़ार के ऊपर गया है, आज न्यू लाइफ टाइम हाई भी बनाया। तो अब हो सकता है कि एक से दो दिन अगर देखें तो मार्केट के अंदर या तो कंसोलिडेशन हो या फिर जो है थोड़ा सा एक प्रॉफिट बुकिंग आए। तो इसके अंदर मतलब कि ये अगर पहले से ही जो है थोड़ा सा ये अभी इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग या कंसोलिडेशन ये जो है आ रहा है। और तेज़ी भी अगर देखेंगे तो अच्छी खासी आई है नीचे में, आगे अभी हम वो भी गिनती करेंगे उसकी कैलकुलेशन। पहले तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये तो जो है नौ फाइव और नाइन वीक का जो है मूविंग एवरेज है, जो कि इसके ऊपर तो इसने क्लोजिंग दी ही है, लेकिन ये यहाँ से लेकर यहाँ तक वो हम अभी देखें तो डेली चार्ट के ऊपर हम कैलकुलेट करेंगे, तकरीबन जो है दो सौ तीस रुपये के आसपास की जो है तेज़ी आई है, जहाँ तक मुझे याद है, मतलब कि अगर राउंड फिगर नंबर देखें तो। तो अब इतनी तेज़ी आने के बाद जो है थोड़ी सी ये प्रॉफिट बुकिंग भी आई, और अभी जो है ये अपने फिफ्टी जो परसेंट का जो रिट्रेसमेंट है उसके आसपास जो है ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। इसका फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास हो सकता है, क्योंकि दो सौ तीस रुपये का अगर फिफ्टी परसेंट का गिनो आप हम गिनते हैं तो तकरीबन एक सौ पंद्रह रुपये होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नौ सौ चौवन रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया इस हफ्ते। अगर उसमें से ये एक सौ पंद्रह रुपये अगर माइनस कर दे तो तकरीबन जो है जवाब निकल कर आता है आठ सौ चालीस रुपये के आसपास। और बिल्कुल वहीं पर जो है अभी इसने आ, कल और आज आठ सौ चालीस के आसपास ये अभी सपोर्ट ले रहा है। उसके नीचे का भी सपोर्ट हम देखेंगे और यहाँ पर आगे देखें उससे पहले ये भी आप देख सकते हैं कि ये इक्कीस दिन का जो है मूविंग एवरेज यहाँ पर आप देखें आठ सौ इकतीस रुपये है। और हिडनबर्ग की रिपोर्ट आई यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप गिन देखोगे तो इसके ऊपर जो है इसने पहली बार इस हफ्ते मतलब कि ये हिडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद पहली बार जो है इसके ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब रहा है। तो ये जो है अच्छी बात रह सकती है। पिछली बार इसने यहाँ पर कोशिश की थी इसके ऊपर निकलने की, इसके ऊपर निकला था लेकिन हफ्ता पूरे होते होते जो है वापस ये नीचे आ गया था। उसके बाद अच्छा खासा करेक्शन आया था। इस हफ्ते देखें तो इसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी है आठ सौ इकतीस के ऊपर, मतलब कि इक्कीस वीक का मूविंग एवरेज के ऊपर। तो ये अच्छी बात जो है यहाँ पर लग रही है। अब एक चीज़ और है कि आ, मुझे कुछ कमेंट आए थे कि अगर इसके अंदर कल हमने बात की थी कि यहाँ पर अगर ये ब्रेकआउट देता है, ये पिछला हाई को क्रॉस करता है, यहाँ पर ये हज़ार रुपये के करीब इसने एक गैप छोड़ा है, अगर ये पार करता है वहाँ यहाँ पर ब्रेकआउट देता है तो कहाँ तक जा सकता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये उसके बाद जो है ये जैसे कि आप देख सकते हैं कि फिफ्टी वीक का जो मूविंग एवरेज है यहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है, यानी कि ग्यारह सौ से साढ़े ग्यारह सौ के बीच या फिर ग्यारह सौ से बारह बारह सौ का जो भाव है वहाँ पर। लेकिन उसमें थोड़ा सा वक्त भी लग सकता है। साथ ही साथ बाज़ार का भी साथ जो है मतलब कि बाज़ार के अंदर भी अगर तेज़ी बनी रहे तो अच्छा रह सकता है। और यहाँ पर एक तो ये जो है फिफ्टी वीक का मूविंग एवरेज है साढ़े ग्यारह सौ के आसपास, और ये भी जो है हर हफ्ते चेंज होता रहता है। अभी ये मूविंग एवरेज थोड़ी सी नीचे भी आ रही है। साथ ही साथ एक चीज़ और है, उससे भी पहले का एक रजिस्टेंस जो है यहाँ पर आपको दिखेगा, वो अभी हम आगे देखेंगे। पहले तो ये इक्कीस और पचास दिनों का मूविंग एवरेज है, डेली चार्ट है इसका, इसके ऊपर ये जो है काम कर रहा है। अब इसका दूसरा सपोर्ट अगर देखें, पहला सपोर्ट तो जो है आठ सौ चालीस का जोन के आसपास जो है दिख रहा है। दूसरा सपोर्ट अगर देखें तो दो सौ तीस रुपये का जैसे कि ये तो तेज़ी आई है, उसका अगर सिक्सटी सिक्स परसेंट का अगर रिट्रेसमेंट देखें तकरीबन डेढ़ सौ रुपये के आसपास का हो सकता है। मतलब कि तो ये जो नौ सौ पचास रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया, अगर उसमें से ये डेढ़ सौ रुपये माइनस कर दे तो तकरीबन आठ सौ रुपये का जो जोन है वो एक इसके लिए अच्छा खासा सपोर्ट जोन बन सकता है। एक तो ये सिक्सटी सिक्स परसेंट का रिट्रेसमेंट भी इसको आप कह सकते हैं, साथ ही साथ ये जो फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज है, साथ ही साथ ये इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, ये भी जो है आने वाले दिनों में आठ सौ रुपये के पास जो है जा सकता है। तो ये आठ सौ का जोन जो है वो इसके लिए दूसरा एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। पहला सपोर्ट जोन आठ सौ चालीस, उसके बाद देखें तो आठ सौ रुपये, और ये दोनों ही मूविंग एवरेज अगर आप देखेंगे तो अभी ऊपर जा रही है और इसके अंदर भी हर दिन जो है चेंज होता रहता है। और जैसे कि यहाँ पर अब आप देखें एक रजिस्टेंस जो है ग्यारह सौ रुपये के से जो है थोड़ा सा नज़दीक है, वो है ये अगर ब्रेकआउट देता है तब की बात है एक हज़ार और सत्तर रुपये के आसपास ये जो ऊपरी लाइन है यहाँ पर भी जो है ये रजिस्टेंस फेस कर सकता है अगर ब्रेकआउट आता है तो। ये इस लेवल को खास करके जो इसने हाई बनाया था अभी रिसेंटली इस हफ्ते नौ सौ पचास के आसपास का, इसको पार करता है किसी भी मतलब की वजह से, या कोई अच्छी न्यूज़ आई या फिर बाजार बाज़ार के अंदर तेज़ी आई तो तो मतलब कि ये एक हज़ार पचास से ग्यारह सौ इसका जो है एक पहला ये रजिस्टेंस हो सकता है। दूसरा रजिस्टेंस एरिया अगर देखें तो ग्यारह सौ से बारह सौ रुपये के बीच में हो सकता है, ऐसा यहाँ पर लग रहा है। और साथ ही साथ आठ सौ चालीस रुपये के आसपास एक ये हंड्रेड डेज़ की भी मूविंग एवरेज है। तो ये जो है सभी के सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप जो है नज़र रख सकते हैं, चाहे आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स। वैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए जो है अच्छा भी रह सकता है अगर सब कुछ अच्छा रहता है तो। आगे देखते हैं अब इसका बोलिंजर बैंड। पहले तो डेली चार्ट के ऊपर देखें, आज के दिन अगर देखें कि कल हमने बात की थी, आज ये बिल्कुल जो है बोलिंजर बैंड के अंदर आ चुका है। अब के आज के दिन की अगर बात करें तो ये ऊपर की लाइन और निचली लाइन की अगर बात करें, पिछले दो तीन दिन में अगर देखेंगे तो उसके ऊपर निकल गया था ये, और आज तो बिल्कुल कल इसने जो है बोलिंजर बैंड की लाइन को छुआ था, आज बिल्कुल इसके अंदर आ चुका है। और इसकी ऊपरी लाइन जो है अभी आठ सौ इकहत्तर रुपये है यहाँ पर, और ये भी हर दिन चेंज होती रहती है। सोमवार को हो सकता है ये और थोड़ा सा ऊपर हो, क्योंकि अभी ऊपर की तरफ जा रही है और निचली लाइन नीचे की तरफ थोड़ा सा, तो ये गैप जो है वो अभी मतलब कि बढ़ रहा है। जब कंसोलिडेशन होता है, एक सीमित दायरे में शेयर जो घूमता है, तब जो है ये सिकुड़ जाती है बोलिंजर बैंड की लाइन। जब तेज़ी या करेक्शन आता है तब जो है ये फैल जाती है, ये आप देख सकते हैं, थोड़ी सी चौड़ी हो जाती है। अब वीकली चार्ट के ऊपर भी बोलिंजर बैंड देखें तो यहाँ पर भी अगर देखें तो इसकी ऊपरी लाइन से जो है थोड़ा सा इसने वहाँ पर उसके ऊपर जाएगा या उसके बाद वापस से थोड़ा सा नीचे आया, तो ये जो है अभी आठ सौ से एट हंड्रेड एंड एटी सेवन के आसपास है। हो सकता है कि आने वाले हफ्ते में ये भी थोड़ा सा नौ सौ के पार हो जाए या फिर नौ सौ के करीब हो सकती है। इसके अंदर भी जो है चेंजेस होते रहते हैं वीकली। अब इसके डेली चार्ट के ऊपर देखते हैं आर एस आई की सिचुएशन, तो सिक्सटी सेवन के आसपास है आर एस आई, थोड़ा सा कूल ऑफ हुआ है, पहले अच्छा खासा यहाँ पर जो है थोड़ा सा बढ़त इसके अंदर देखने को मिली थी। अब आर एस आई जो है अभी भी इसके अंदर स्ट्रेंथ दिख रही है, सिक्सटी के ऊपर है तो अच्छा यहाँ पर है, फिफ्टी या सिक्सटी के ऊपर ये जो है अभी भी स्ट्रेंथ दिख रही है यहाँ पर। और जो ओवरबोट हुआ था उससे जो है थोड़ा सा अभी ये कम हुआ है। अब वीकली चार्ट के ऊपर भी आर एस आई देखेंगे तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो पिछले कई हफ्तों से अगर देखें तो ये नीचे था आर एस आई, और इस हफ्ते अगर बात करें तो ये फोर्टी सेवन के आसपास पहुंचा है। तो ये भी जो है थोड़ा सा एक यहाँ पर एक होप यहाँ पर आ, मतलब कि ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो वापस आई है, आप खुद इसको देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है ये यहाँ तक साढ़े नौ सौ तक था तब तो जो है ये आर एस आई और भी ऊपर हो मतलब कि होगा। अभी जो है फोर्टी सेवन के ऊपर है वीकली चार्ट के ऊपर बात करें तो ये भी जो है एक अच्छा यहाँ पर लग रहा है। अब मंथली चार्ट के ऊपर भी आर एस आई देख लेते हैं तो यहाँ पर जो है फोर्टी वन के आसपास है, और यहाँ पर जो है जिस कई महीनों से जो है इसी लेवल के आसपास ये काम कर रहा है। अब मंथली चार्ट के ऊपर इसका एम एस सी डी का भी जो है एक मतलब कि वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो है ये मंथली चार्ट लगाया है क्योंकि महीना कल जो है पूरा हुआ है। और अभी अगर बात करें तो ये इसके अंदर एम एस सी डी जो है ये नॉर्मल सा, इसके अंदर कोई साइन अभी दिख नहीं रहा है, नॉर्मल सा है। अभी ये कर्व जो है हालांकि ये थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर हो, आ, होता हुआ दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर अभी देखें तो अगर ये बुलिश क्रॉसओवर होता है तो अच्छी तेज़ी आ सकती है, लेकिन ये मंथली चार्ट है, काफ़ी लंबा चार्ट है, सबसे पहली बात है। और जब ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी यहाँ पर बेरिश क्रॉसओवर हुआ था, उसके बाद अच्छी खासी ये जो है करेक्शन आया था। अभी जो है यहाँ पर इंडिकेशन जो है कुछ मतलब कि एक न्यूट्रल सा लग रहा है, कुछ साफ साफ एक जो है इंडिकेशन यहाँ पर लग नहीं रहा है, लेकिन यह महीना पूरा हुआ है इसलिए ये एम एस सी डी यहाँ पर जो है इसका लगाया है मंथली चार्ट के ऊपर।
अब इसके डेली चार्ट के ऊपर इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। आने वाले हफ्ते की अगर बात करें, सपोर्ट हमने ऑलरेडी डिस्कस किए, बड़े सपोर्ट यहाँ पर जो है पहले तो अगर देखें तो ये 840 का जोन यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद देखें तो एक आठ सौ बीस रुपये का भी जोन जो है वो भी एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। और उसके बाद मेजर सपोर्ट जो है वो आठ सौ रुपये के करीब है और 800 से 780 का जोन, 700 इस प्राइस के आसपास जो है पिछले दिनों में एक बल्क, बल्क डील या ब्लॉक डील भी हुई थी। तो इन सभी सपोर्ट के जोन को जो है आप देख सकते हैं। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस एरिया जो है यहाँ पर दिख रहा है, जो इसने आज का हाई बनाया, एक तो ये 880 का जोन, उसके बाद देखें तो नौ सौ रुपये, और अगर इस जोन को पार करता है तो जो है ये फिर 950 तक जा सकता है, जो कि इसने पहले जो है अभी ये हाई बनाया इस हफ्ते। और जब इसको पार करता है तब जो हमने बात की कि नेक्स्ट जो है इसका रजिस्टेंस 1000 से लेकर 1050, 1100 तक ये जाने की संभावना इसकी रह सकती है। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म की बात करें तो इन सभी रजिस्टेंस के ऊपर आप जो है नज़र रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही। सोमवार को वापस इसके ऊपर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ वीकेंड है दोस्तों, तो इसके ऊपर हम जो है फंडामेंटली भी इसकी एनालिसिस करेंगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है। दूसरे वीडियोस भी जरूर देखें। आज भी हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, डेली हम शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, तो वो भी आप ज़रूर देखा करें और दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.